इस Video में मैं आपको एक जॉब अपडेट देने वाली हूँ जो कि एक कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ही रिलीज़ किया गया है। मेनली ये वॉक इन इंटरव्यू है और इसकी डेट है टेंथ ऑफ दिसंबर 2021, ठीक है। तो अगर आप ये जो मेनली जॉब है इसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप इस एरिया के आसपास के इलाके से बिलोंग करते हैं या फिर आप यहाँ पे ट्रैवल कर सकते हैं तो you can apply. तो सबसे पहले अगर मैं बता दूँ यहाँ पर, तो ये है district health and family welfare समिति झारग्राम, जो कि सिचुएटेड है वेस्ट बंगाल में। और ये सारा का सारा डिटेल यहाँ पे मेंशन करके रखा है, ईमेल आईडी एंड एवरीथिंग। इसको रिलीज किया गया था थर्टीथ ऑफ नवंबर 2021 को, ठीक है। तो ये जो नोटिस है this is for the recruitment notice for the COVID nineteen. तो बोला गया है a walk in interview will be held on tenth December from 11 A M to 12 P M at the office of the CMOH and Member Secretary District Health and Family Welfare Samiti Jhargram for engagement to the post of different categories of a staff on a contractual for a 3 month purely on a temporary basis for the management of COVID-19 and to be posted at a RT-PCR laboratory of the Jhargram District Hospital, that is Jhargram. तो यहाँ पे जो है RT-PCR के लेबोरेटरी में मेनली आपको आ, काम दिया जाएगा और ये मेनली जो कोविड नाइन्टीन के जो मैनेजमेंट है उसके लिए ये हायरिंग चल रही है। तो जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं उनसे ये रिक्वेस्ट है कि आप जो है जो भी इंटरव्यू से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वो लेकर आप एक प्रॉपर जो टाइम यहाँ मेंशन करके रखा है उस टाइम पे आप पहुंच जाएं। वैकेंसी है जो यहाँ पे मेंशन करके रखी है वो थोड़ी बहुत वैरी भी कर सकती है। डिटेल यहाँ पे दे के रखा है तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ। जो पोस्ट या डेजिग्नेशन होगा वो पहला पोस्ट है यहाँ पे, I mean to से मैं इसी पोस्ट के लिए खाली बताने वाली हूँ आपको, मेडिकल माइक्रोबायोलॉजिस्ट का एंड Molecular Biologist का। ये पोस्ट का पोस्ट या डेजिग्नेशन है। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है यहाँ पे टोटल तीन सीट यहाँ पे अवेलेबल है फॉर this particular post. आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे बता के रखा है MD microbiology with experience of experience in the RTPCR lab, या फिर आपके पास एमएससी इन Molecular Biology या माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी या जेनेटिक्स होने से भी चलेगा with the experience in the virology. तो अगर आपका एमडी माइक्रोबायोलॉजी है तो आप एलिजिबल हैं। साथ ही साथ अगर आपके आप एमएससी के स्टूडेंट हैं लेकिन आपका वायरोलॉजी के फील्ड में एक्सपोजर ऑलरेडी हो रखा है या एक्सपीरियंस हो रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं। अगर आपकी एमएससी या मास्टर Molecular Biology microbiology, biotechnology, genetics. इन चार फील्ड में से किसी भी एक फील्ड से हुई है तो आप एलिजिबल हैं। इन चारों के अलावा अगर आपकी कोई और फील्ड है लाइक बॉटनी हो गया, जूलॉजी हो गया, तो आप एलिजिबल नहीं है। सिंपल सी बात है, सिर्फ चार इन्होंने स्ट्रीम मेंशन की है, सिर्फ यही चार स्ट्रीम वाले एलिजिबल हैं और कोई एलिजिबल नहीं है। एज का रिलैक्सेशन जो है ये अप टू फोर्टी ईयर्स और less than on the first Jan 2021 with relaxation for the SC, ST, OBC candidate as per the government norms. तो आपका जो एज है वो अप टू फोर्टी या उससे कम होना चाहिए टिल दिस पर्टिकुलर डेट। और S C, S T, O B C के लिए अलग से रिलैक्सेशन दिया जाएगा। जो आपको यहाँ पे सैलरी पे की जाएगी वो होगी फोर्टी थाउजेंड पर मंथ। तो अच्छी खासी, अच्छा खासा अमाउंट है। ऑल दो इन्होंने मेंशन करके रखा है कि ये थ्री मंथ का, थ्री मंथ के बेसिस पे, ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे एक जॉब दी जा रही है। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है एकेडमिक क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और इंटरव्यू, इन तीनों के बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा कि whether you will be eligible for this job और नॉट। और भी बहुत से पोस्ट निकले, बट आई थिंक वो जो है मेनली अलग-अलग बेसिस पे होंगे। मेरा, मेरा सिर्फ और सिर्फ फोकस जो है इस पोस्ट पे था, that is medical microbiologist and molecular biologist, दोनों में से कोई भी एक ये डेजिग्नेशन को अलॉट कर सकते हैं। तो मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं, अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं तो आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। ये वेस्ट बंगाल के थ्रू ये जॉब निकाला गया है, दैट इज वेस्ट बंगाल में ही एक एरिया है जिसे हम झारग्राम कहते हैं, तो वहाँ, वहाँ के लिए जो है कोविड नाइन्टीन के मैनेजमेंट के लिए ये जॉब पोस्ट निकाली गई है कि आपको कौन-कौन सी चीज़ें कैसे कैसे अप्लाई करनी है। जैसे कि कैंडिडेट जो है प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में, अ, अ, मतलब मेनली अप्लाई कर सकते हैं A four size plain paper में along with the necessary supporting documents. जैसे कि आपको फोटोग्राफ की जरूरत पड़ेगी, सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपी जैसे कि माध्यमिक का आपको एडमिट या फिर इक्विवेलेंट एज का प्रूफ जो है वो ज़रूरत लगेगा आपको, वोटर या आधार कार्ड हो सकता है। इसके अलावा जितने भी इंपॉर्टेंट मार्कशीट या सर्टिफिकेट हैं जो आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को शो करेंगे, सारा आपके पास होना चाहिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के साथ साथ। और इसके अलावा आपने कहीं पे पहले भी, अ, कुछ भी मतलब कोई भी आपके पास एक्सपीरियंस हो आप ज्वाइन मतलब आप लेकर जा सकते हैं उसके प्रूफ को। तो जितनी भी बातें मेंशन है आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं। ऑल दो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां के थ्रू भी जो है इनके मेन वेबसाइट पे पहुंच सकते हैं। बोला गया please note that no application should be sent through email और थ्रू पोस्ट और by hand. Application should be submitted during the verification of document interview on tenth December 2021। तो आपको किसी भी तरीके से कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म ईमेल या पोस्ट के थ्रू नहीं सेंड करना है, आपको डायरेक्टली इंटरव्यू के लिए जाना है। उसी दिन जितने भी वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट होंगे वो सबके सब उसी दिन सबमिट किए जाएंगे। एक कैंडिडेट सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, ऑल्दो हमने यहाँ मल्टीपल पोस्ट के बारे में डिस्कस नहीं किया है। मल्टीपल पोस्ट निकला है, अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। बट जो मेन एरिया था जहाँ पे I think maximum I think student eligible होते हैं, वही पोस्ट मैंने सिर्फ डिस्कस किया है। मैं उम्मीद करती हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी। So thank you so much everyone.